फ्रेंड्स मेरे एक सब्सक्राइबर है और आपने कमेंग बोक्स में पूछा कि more often than not क्या है यानि spoken English में more often than not को कैसे इस्तिमाल करें तो आए फ्रेंड्स इस concept को समझें फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को हिट करें ताकि मेरे latest वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके आए फ्रेंड्स देखें कि more often than not क्या है more often than not means आदे से अधिक समय तक अगर आपको कहना हो हम आदे से अधिक समय फिल्म देखें तो आप कहेंगे more often than not we watch the movie आधे से अधिक समय तक मैं तुम्हारा इंतजार किया, तो आप कहेंगे, more often than not, I waited for you, यानि, आधे से अधिक समय तक, आधे से ज्यादा वक्त तक मैंने तुम्हारा इंतजार किया, तो friends जब आपको कहना हो, आधा से ज्यादा वक्त तक, तो आप more often than not का इस्तेमाल करेंगे, आईए फ्रेंट्स एक एक्जाम्पल और देखते हैं More often than not आधा से अधिक समय जैसे अगर आपको कहना हो आधा से अधिक समय वो सिंगार करने में ले ली या सिंगार करने में बरबाद कर दी तो आप कहेंगे More often than not See where state in making up Friends अगर आपको कहना हो आधा से अधिक समय तुम बखवास करने में गुजार दिये तो आप कहेंगे More often than not You went on talking nonsense यानि आधा से ज़्यादा वक्त तुम बखवास बाजी करने में गुजार दिये Friends अगर आपको कहना हो आधा से अधिक समय तुम परचार परसाद में गुजार दिये या बरबाद कर दिये तो आप कहेंगे More often than not You wasted in publicity आधा से अधिक समय तुम घाने में गुजारे तो आप कहेंगे More often than not You passed in eating तो उमीद करताऊ Friends कि आपको Friends वाकई अगर आपने इस टॉपिक को समझा तो क्या इस टॉपिक पर 2 sentences कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं ताकि मैं देख सकू कि आपने कैसे सीखा सही या बलत फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई